आप यहाँ पर सीख रहे थे बिल्कुल शुरुआत से English पढ़ना लिखना, सही English की स्पेलिंग्स को किस तरीके से लिखा जाए, पढ़ा जाए, उच्चारण के प्रोनाउंसिएशन के क्या रूल्स होते हैं, जहाँ पर रूल्स अप्लाई नहीं होते तो क्या टिप्स और ट्रिक्स होती है, और किस तरीके से बड़ी बड़ी स्पेलिंग्स को पढ़ा जाए, किस तरीके से उनको ब्रेक किया जाए। तो आज की जो क्लास है इसमें आप सीखने वाले हैं बिल्कुल शुरुआत से ए टू जेड साउंड, जिसमें क्या होगा, वाउल्स का जो साउंड है वो भी रहेगा, यानी कि जो पांचों वाउल लेटर्स है ए ई आई ओ यू, इनका उच्चारण रहेगा, प्लस जो कॉन्सोनेंट है कंप्लीट उनका उच्चारण। अगर सिंगल कॉन्सोनेंट का सिंगल उच्चारण है, एक कॉन्सोनेंट का एक उच्चारण है, और अगर एक से अधिक है तो वो क्या उच्चारण है। साथ ही साथ जो कॉन्सोनेंट के पेयर्स हो जाते हैं, जोड़े होते हैं, उनका साथ में क्या उच्चारण रहता है, वाउल लेटर्स का क्या उच्चारण रहता है अगर साथ में पेयर आता है तो कंप्लीट साउंड, कंप्लीट उच्चारण यहाँ पर देखने वाले हैं। सिंगल वर्ड से लेकर डबल या डबल के साथ दो तीन एक्स्ट्रा वर्ड्स जो जुड़कर आ जाते हैं तो क्या उच्चारण रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे कॉन्सोनेंट्स, यानी कि जितने भी व्यंजन हैं उनका साउंड। यहाँ पर सबसे पहले लेटर है बी, क्योंकि ए जो है, ए तो एक वाउल लेटर है, तो वाउल्स का जो स्वरों का उच्चारण है वो हम कॉन्सोनेंट के बाद में देखेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले व्यंजन है बी है, इसका उच्चारण ब होता है, जैसे कि बॉल, और भी अदर स्पेलिंग्स हो जाएगी, बस मैं एक एग्जाम्पल के लिए एक दो स्पेलिंग देने वाली हूँ। तो बी का उच्चारण ब रहता है, जब भी हम स्पेलिंग को लिखेंगे तो बी को बी नहीं हम ब पढ़ते हैं, जैसे बॉल हो गया, बैट हो गया, बैटल हो गया, बार हो गया, बिटवीन हो गया, ऐसे ही और काफ़ी सारी स्पेलिंग्स। फिर देखिए सी, सी का उच्चारण क भी रहता है और स, यानी कि सी के दो उच्चारण रहते हैं। सी के दो उच्चारण हैं, जैसे कैमल, कैमल हो गया, कार्ट हो गया, कार हो गया, यहाँ पर सी का उच्चारण जो है वो क रहता है। लेकिन जैसे यहाँ पर ये स्पेलिंग है, यहाँ पर साइकिल, यानी सी को हम स पढ़ रहे हैं। अगर सी के बाद में वाई, जैसे इसमें आया है साइकिल में, अगर सी के बाद में ई आता है तो हम सी को स पढ़ते हैं। अगर सी के बाद में आई रहता है तो हम सी को सी पढ़ते हैं। जैसे सी के बा-, बाद में ई आता है सेंटर स्पेलिंग में, सेंट स्पेलिंग में, और सी के बाद में आई आता है सिटी स्पेलिंग में। तो इस तरीके से सर्कल में भी सी के बाद में आई आता है। तो ये है रूल कि सी को कब क और स पढ़ें, और यहाँ पर मैंने उच्चारण भी बता दिया है कि सी के दो उच्चारण हैं।
दो यानी कि क और स दोनों पढ़ते हैं। सी को कब कब पढ़ते हैं वो आपको पता चल गया। फिर देखिए डी का उच्चारण ड रहता है, जैसे डॉग, डिग और भी ड्रॉप और भी काफ़ी सारे एग्जाम्पल स्पेलिंग्स के। एफ का उच्चारण भी सिंगल एक रहता है, फ रहता है, जैसे फॉग, फैन, फिट और अदर स्पेलिंग्स। फिर देखें जी, जी के भी यहाँ पर जैसे सी के दो उच्चारण है ना, वैसे जी के भी दो उच्चारण हैं। जी को ज भी प्रोनाउंस करते हैं, जी को ग भी प्रोनाउंस करते हैं। जैसे यहाँ पर जिराफ है, जिराफ में और जैसे यहाँ पर गर्ल है। अब देखिए यहाँ पर जी के बाद में जिराफ है, जी को ज पढ़ा जा रहा है, और ये गर्ल है, जी को ग पढ़ा जा रहा है। और यहाँ पर देखिए जिम है, जिम, जी को ज पढ़ा जा रहा है। जेंटल है, तो यहाँ पर जी के दो साउंड हो गए ना, जिम और जेंटल, यानी ज और ग। तो यहाँ पर डाउट क्रिएट होता है कि जी को कब हम ज पढ़ें, कब हम ग पढ़ें। मोस्टली क्या होता है कि 99% जो रूल्स होते हैं वो अप्लाई होते हैं, लेकिन कुछ एक्सेप्शंस होते हैं, अपवाद होते हैं जहाँ पर वो रूल्स नहीं लगते हैं। उन स्पेलिंग्स को आपको ऐसे ही मेमोराइज़ करना पड़ता है, ऐसे ही याद रखना पड़ता है। अगर जी के बाद में वाई लेटर आ जाए और जी के बाद में ई आ जाए या जी के बाद में ई आ आई आ जाए, वाई, ई और आई ये तीनों लेटर यानी एक एक करके आ जाए। जैसे कि जिम में जी के बाद में वाई है तो हमने क्या पढ़ा, जी को ज पढ़ा। जी के बाद में ई है जेंटल में, तो हमने जी को क्या पढ़ा, जेंटल, ज पढ़ रहे हैं। अब ऐसे ही जायंट, जी के बाद में क्या है, जायंट स्पेलिंग बनती है तो उसमें आई आता है जी के बाद में, तो हम ज पढ़ते हैं। लेकिन यहाँ पर जैसे ये गर्ल स्पेलिंग है, ये एक्सेप्शन है, इसमें रूल अप्लाई नहीं होता। जी को यहाँ पर ग पढ़ा जा रहा है, रूल के अकॉर्डिंग जी के बाद में आई होता है तो भी हम जी को ज पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पर ग पढ़ रहे हैं तो ये स्पेलिंग जैसे गर्ल की हो गई, और भी ऐसी स्पेलिंग्स है कुछ एक्सेप्शंस में आती है जो मैंने रूल्स में आपको बताया है, तो यहाँ पर ये रूल अप्लाई नहीं होता। बाकी मोस्टली 99% ये जो जी वाला रूल है वो अप्लाई होगा। तो जी को ज और ग पढ़ेंगे। नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पर जी के बाद में आई है तो यहाँ पर जी को ज, जिराफ पढ़ा जा रहा है। जायंट में भी जी के बाद में आई आता है तो हम जी को ज पढ़ते हैं। नेक्स्ट देखें एच का जो प्रोनाउंसिएशन है वो है ह, यानी कि हॉट। एच को हम स्पेलिंग्स में ह पढ़ेंगे। फिर जे है, जे को ज पढ़ेंगे जैसे जंप में है। के का उच्चारण क रहता है जैसे काइट में है। ल, एल का उच्चारण लॉयन में, तो एल का उच्चारण ल, लेग हो गया उसमें भी एल को ल पढ़ दिया। फिर देखिए एम का उच्चारण म है, एम मंकी। एन को न पढ़ते हैं, नेट में हो गया। पी को प प्रोनाउंस करते हैं जैसे कि पेन में हो गया।
क्यू को, अब क्यू अकेला नहीं रहेगा तो क्यू के साथ यू रहता है, क्यू और यू साथ में ही आते हैं और क्व करके इसको पढ़ते हैं। क्वेश्चन हो गया, क्वीन हो गया, क्वेरल हो गया, तो वहाँ पर सभी में क्यू और यू का कॉम्बिनेशन साथ में रहता है, क्व करके हम प्रोनाउंस करते हैं। फिर देखिए आर का उच्चारण र रहता है जैसे रैबिट में है। एस को स और ज दोनों तरीके से प्रोनाउंस करते हैं, जैसे हमने अभी देखा सी का दो उच्चारण है, फिर हमने देखा जी का उच्चारण दो है। यहाँ पर एस को भी स और ज पढ़ते हैं, तो एस को कब हम स पढ़ें कब हम ज पढ़ें, तो मैंने रूल कंप्लीट बताया है। तो यहाँ पर बेसिक सा बताऊंगी। सिंपल एस जो है स्टार्टिंग में जैसे सिट है, यहाँ पर सिट हो गया और भी साइट हो गया, तो इस तरीके से स पढ़ा जा रहा है एस को। लेकिन लेकिन यहाँ पर इन स्पेलिंग्स में देखेंगे तो जैसे ये एस आ रहा है, एस से पहले ओ लेटर है जो कि वाउल है, एस है, एस से पहले ए लेटर है जो कि वाउल है, एस है यहाँ पर, एस से पहले आई लेटर है जो कि वाउल है। तो ऐसी सिचुएशन में हम जो है एस को ज पढ़ेंगे। जैसे यहाँ पर हिस नहीं पढ़ रहे हैं, हिज पढ़ रहे हैं। क्यों पढ़ रहे हैं? रूल है कि एस से पहले बिफोर अगर कोई वाउल लेटर है तो एस को हम ज पढ़ेंगे, वरना एस को स पढ़ते ही हैं। तो his, easy, nose, तो तीनों स्पेलिंग्स में यहाँ पर ज पढ़ रहे हैं एस को। बैग्स, यहाँ पर भी एस से पहले जी है, तो ये वाला रूल दूसरा है, तो वहाँ पर एस को ज पढ़ने के मैंने दो रूल, दो नियम बताए हैं। तो फर्स्ट रूल तो हो गया कि यहाँ पर हमने जो है एस को ज क्यों पढ़ा, क्योंकि एस से पहले कोई ना कोई एक वाउल लेटर है। लेकिन यहाँ पर देखेंगे बैग्स, यानी एस से पहले जी है जो कि एक कॉन्सोनेंट है, व्यंजन है, तो यहाँ पर क्यों पढ़ रहे हैं? यहाँ पर जो एस वाला जो रूल बताया था एस को स और ज पढ़ने का, तो ज पढ़ने का जो रूल बताया था, दो रूल बताए थे, जिसमें दूसरा रूल था कि जो वॉइस्ड साउंड रहेंगे जैसे बी डी जी, जहाँ पर जी भी आ रहा है, जैसे इसमें है जी वी जेड और टी एच ई ज करके टी एच ई द आता है, फिर J L M N R W Y Y, तो ये लेटर्स थे वहाँ पर, यानी एस से पहले ये लेटर्स आ जाएंगे, इनका साउंड आ जाएगा, तो वहाँ पर यानी जी को हम यहाँ पर जी तो नहीं पढ़ रहे, इसका साउंड पढ़ेंगे, ग पढ़ेंगे, तो बैग्स ग आ रहा है तो हम ज प्रोनाउंस करेंगे। और ये वॉइस्ड साउंड्स क्या होते हैं, जहाँ पर एस से एस को हम ज पढ़ते हैं, जो भी लेटर्स इनको हम प्रोनाउंस करते हैं जो अभी मैंने बताए, वहाँ पर जो हमारा गला होता है, हमारा थ्रोट होता है, वो वाइब्रेट करता है, तो वहाँ पर ऐसे सिचुएशन में हम एस को ज पढ़ते हैं। तो ये कंप्लीट जो है आप एस वाले, एस को ज पढ़ने वाले रूल वाले क्लास में आप देख सकते हैं, तो आपको समझ में आ जाएगा। अब आगे चलते हैं, टी को ट पढ़ेंगे, टॉय हो गया, वी को व पढ़ेंगे, वॉयलिन में पढ़ा, डब्लू को व करके जैसे स्वॉन में पढ़ा, एक्स को एक्स, एक्स ये, और एक तो उच्चारण एक्स और एक ज, एक्समस ट्री और ज़ीरोक्स, इस तरीके से दो उच्चारण है। मिनिमम स्पेलिंग्स है तो इसमें ज़्यादा परेशानी नहीं रहती। अब यहाँ पर देखिए वाई जो है, वाई का भी एक ही उच्चारण नहीं है, तो कंप्लीट यहाँ में, यहाँ पर मैंने उच्चारण के साथ साथ रूल भी बता रखे हैं जो बेसिक रूल्स है। जैसे वाई को पढ़ने का है, वाई को देखिए य पढ़ते हैं, आई प्रोनाउंस करते हैं और ई भी प्रोनाउंस करते हैं, ई और ई। अब देखिए यस यानी शुरुआत में आपको नज़र आ जाएगा वाई स्टार्टिंग में स्पेलिंग में, जैसे यस में य पढ़ रहे हैं, येलो हो गया, और भी ऐसी कई स्पेलिंग्स जहाँ पर वाई को य पढ़ते हैं। बेसिक सा उच्चारण ये आपको पता होगा। लेकिन जैसे एंड में, एंड में स्पेलिंग के एंड में लास्ट में अगर वाई आ जाता है तो हैप्पी, हैप्पी यानी ई साउंड निकल रहा है वाई का, हैप्पी ई। अब जो शॉर्ट सिलेबल यानी जो छोटे वर्ड्स होंगे, छोटी स्पेलिंग्स होगी, एक एक सिलेबल वाली जिनको हम डिवाइड नहीं कर सकते, वहाँ पर जैसे स्काई, बाय, ट्राई, तो यहाँ पर हम इन स्पेलिंग्स को डिवाइड नहीं कर सकते। लास्ट में, आखिर में वाई आ रहा है हम और इसका उच्चारण आई करके हो रहा है, हैप्पी में ई करके। और ये शॉर्ट सिलेबल वाली स्पेलिंग्स जहाँ पर हम जिन स्पेलिंग्स को ब्रेक नहीं कर सकते, स्काई में है तो आई करके उच्चारण हो रहा है। और बीच में मिडल में जैसे ये भी शॉर्ट सिलेबल यानी छोटी स्पेलिंग्स ही होगी, छोटे वर्ड्स वाली, जहाँ पर जिन स्पेलिंग्स को हम ज़्यादा ब्रेक नहीं कर सकते हैं, सिंगल साउंड वाली ही। तो जिम, जैसे ये जिम है, यहाँ पर ई करके वाई का उच्चारण रह रहा है। तो अब समझ में आ गया कि वाई को ई, आई और य, ये इसके उच्चारण है। नेक्स्ट देखते हैं जेड, जेड को ज जैसे कि जेब्रा में प्रोनाउंस करते हैं। तो यहाँ तक तो आपने जो बेसिक उच्चारण है कॉन्सोनेंट्स के, बेसिक नहीं है, कंप्लीट उच्चारण है कॉन्सोनेंट्स के, सिंगल लेटर्स जो है कंप्लीट मैंने बता दिए हैं। जैसे कि सी को स और सी को जो है हम क क पर प्रोनाउंस कर रहे हैं तो उसका रूल बता दिया, हम मैंने जी का रूल बता दिया, तो रूल भी कंप्लीट जो बेसिक है वो आपको यहाँ पर मिल गए हैं। अब यहाँ पर आगे हम देखेंगे जो वाउल लेटर्स है, अभी तक हमने व्यंजनों का देखा, कॉन्सोनेंट्स का, अब वाउल लेटर्स का जो बेसिक उच्चारण है उनको देख लेते हैं। ये रहे पांचों vowel letter A, E, I, O, U. इनका उच्चारण दो इनके बेसिक उच्चारण होते हैं। ये जो वाउल लेटर्स हैं इनके दो सिंगल बेसिक उच्चारण रहते हैं, एक तो शॉर्ट साउंड रहता है, एक लॉन्ग साउंड रहता है। तो लॉन्ग साउंड कब रहता है, शॉर्ट कब रहता है, वो भी बताऊंगी। पहले हम इन स्पेलिंग्स को देख लें, इसका जो बेसिक उच्चारण है वो देख लेते हैं। जैसे कि कैन, ए का उच्चारण ए करके कैन, कैन. अब यहाँ पर कैन, कैन यानी ए का लॉन्ग उच्चारण है। तो ये वाला रूल है कि लास्ट में ई, ई जो आता है जो कि साइलेंट रहता है, इस ई से पहले एक कॉन्सोनेंट जैसे कि एन है, फिर यहाँ पर कोई ना कोई वाउल लेटर रहेगा तो उसका उच्चारण एक ही जगह ई भी हो सकता है, आई भी, इन पांचों में से कोई सा भी वाउल लेटर हो सकता है।
तो उसका उच्चारण लॉन्ग रहेगा। तो ये लॉन्ग कब रहेगा ये आपको पता चल गया। इसका रूल है कि लास्ट में आखिर में ई है, फिर कॉन्सोनेंट और यहाँ पर जो भी वाउल लेटर रहेगा उसका उच्चारण लॉन्ग रहेगा। तो ये कॉम्बिनेशन जो है रूल का रहेगा। तो कैन हो गया कैन, फिर यहाँ पर फादर आ यानी ए का उच्चारण आ भी होता है। नेक्स्ट देखिए ई का प्रोनाउंसिएशन एलिफेंट, ए करके एलिफेंट हो गया, एग हो गया। अब यहाँ पर देखिए ईगल हो गया, E double E double E eagle, तो यहाँ पर ई साउंड रह रहा है। और देखेंगे तो यहाँ पर ई का ए भी हो गया और ई भी हो गया। नेक्स्ट देखते हैं आई, पिग, ई करके आई, आई का उच्चारण आई, आइस। जैसे इसमें अभी ये वाला रूल बताया, ये आइस में वही अप्लाई हो रहा है क्योंकि लास्ट में ई है, फिर सी ए कॉन्सोनेंट है, फिर आई है, वाउल है। फिर देखिए रेडियो, ई ओ, ई, ई का साउंड यहाँ पर डी के बाद में ई है तो ई। पिग हो गया, शॉर्ट साउंड है, ये जो पिग में है रेडियो, इसमें थोड़ा सा लॉन्ग है। फिर ये आइस, आई करके साउंड है। ओ का उच्चारण देखेंगे तो ऑक्स हो गया, ओ कोन, ये वाला उच्चारण है, ओ का लॉन्ग साउंड है। शॉर्ट अगर दो कॉन्सोनेंट के बीच में ओ आता है तो शॉर्ट साउंड ही प्रोड्यूस होता है, ऑक्स हो गया। अगर यहाँ पर पॉट होता, pot, P O T, pot बीच में है, शॉर्ट साउंड। फिर ये है हु, ऊ करके उच्चारण, हु में यहाँ पर ओ का उच्चारण। जग हो गया, जग अ उच्चारण, यहाँ पर पुट में बीच में है, यहाँ पर रूल अप्लाई नहीं रहता तो ऊ करके उच्चारण यू का होता है, तो आपको ये ऐसे ध्यान रखना है। फिर क्यूब में है यू है, यू के लास्ट में ई है, फिर बी कॉन्सोनेंट है, यू है, ये वाला जो रूल है ये अप्लाई होगा। तो ये तो बेसिक से उच्चारण थे जहाँ पर इन पांचों कॉन्सोनेंट्स का उच्चारण होता है। लॉन्ग और शॉर्ट ये दो उच्चारण आपको पता होने चाहिए, दो प्रोनाउंसिएशन कि कब हम लॉन्ग पढ़ते हैं। दो कॉन्सोनेंट के बीच में जो छोटी छोटी सिलेबल यानी छोटी छोटी जो स्पेलिंग्स आ जाती है वहाँ पर बीच में दो कॉन्सोनेंट के बीच में इन पांचों वाउल लेटर्स में से जो भी लेटर आ जाता है तो शॉर्ट साउंड प्रोड्यूस करता है। अगर लास्ट में ई रहता है, कॉन्सोनेंट रहता है, फिर वाउल आता है ना, तो वहाँ पर लॉन्ग साउंड प्रोड्यूस होता है। तो ये दो बेसिक साउंड है पांचों वाउल लेटर्स के। नेक्स्ट देख लेते हैं हम कॉन्सोनेंट टीम जो है बेसिक जो आपको पता रहनी चाहिए कि इनका उच्चारण क्या रहता है। जैसे कि सी एच है, सी एच को हम च पढ़ेंगे, जैसे यहाँ पर चेन में है। अब यहाँ पर सी एच को क भी पढ़ेंगे, जैसे स्कूल में है। तो यहाँ पर सी एच का जो कंप्लीट उच्चारण है ना रूल के साथ, रूल की हेल्प से मैंने यहाँ पर पिछली जो क्लास थी, पिछली से पिछली क्लास, उसमें मैंने बताया था कि सी एच के जो उच्चारण है च का पढ़ रहे हैं, क का पढ़ रहे हैं, और यहाँ पर देखिए शेफ है, श पढ़ रहे हैं, तो सी एच को श का प्रोनाउंस कर रहे हैं या कौन से स्पेलिंग्स है, तो आप वो रूल्स वाले स्पेलिंग, रूल्स वाली जो क्लास है उसमें जाकर देख सकते हैं। सी एच के कंप्लीट उच्चारण रूल्स के साथ मैंने बताए हैं। टी एच का भी रूल के साथ मैंने बताया है, टी एच के दो उच्चारण हैं, थ और द, कब थ पढ़ते हैं कब द पढ़ते हैं, तो यहाँ पर रूल नहीं है, तो ट्रिक्स के साथ, टिप्स के साथ यहाँ पर मैंने टी एच का उच्चारण बताया है। फिर देखिए सी के, सी के क का उच्चारण, इसका भी बताया कि कब हम क के लिए सी एच लिखें, सी के लिखें, सी लिखें, तो आप ये रूल्स वाली क्लास में देखें। सी के का उच्चारण ब्लैक क, क करके लास्ट में आ रहा है, इंग करके होता है I N G का, जैसे रिंग, और भी हो गया सिंग, इस तरीके से। डब्लू आर, डब्लू आर को र पढ़ते हैं क्योंकि आर यहाँ पर साउंड करता है लेकिन डब्लू साइलेंट रहता है, जैसे रॉन्ग। और यहाँ पर देखेंगे डब्लू एच को वह करके वेल, वेल, वह बोल दें या ऐसे वेल, वे, ये इस तरीके से, तो वेल और र दो उच्चारण है। यहाँ पर देखेंगे तो सिर्फ ड, यहाँ पर डब्लू आर है, ये जो वेल है ये डब्लू एच का उच्चारण है साथ में, वह करके या वह करके, वेल ये अलग है, ठीक है, डब्लू आर एक साथ है। यहाँ पर डब्लू जो है साइलेंट रहता है, आर साउंड करता है। पी एच का उच्चारण फ करके है, फ़ोन हो गया। और यहाँ पर देखिए के और एन का जब कॉम्बिनेशन साथ में रहेगा तो ये नॉट करके प्रोनाउंस हो रहा है, मतलब कि के जो है ना वो साइलेंट है, प्रोनाउंस नहीं होगा, जैसे नॉट हो गया, नो हो गया, और भी spelling K N O W no. फिर लास्ट में आएगा स्पेलिंग के जी एन साइन करके, साइन, तो उच्चारण आप देख सकते हैं साइन, और भी ऐसे एग्जाम्पल साइन। यहाँ पर एन, जी और एन है, जी का साउंड नहीं आ रहा, न का साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, तो जी तो यहाँ पर साइलेंट है। सिंक हो गया, पिंक हो गया, और भी I N के वाली इंक करके स्पेलिंग, एन के वाली, आई तो साथ में है, मोस्टली आपको एन के साथ आई मिल जाएगा सिंक में, जैसे पिंक में, इस तरीके से। और अगर I N G वाला तो देख लिया रिंग में जो था। फिर एन डी ऐसे लास्ट में ही आएगा, हैंड, जैसे हैंड में आया है एन डी का कॉम्बिनेशन, हैंड हो गया, और भी ऐसी कई सारी स्पेलिंग्स। फिर देखिए एस टी, एस टी को स्ट पढ़ेंगे, स्टार में पढ़ेंगे, जैसे स्टैंड में पढ़ेंगे, और भी कॉम्बिनेशन। जब भी एस टी वाली स्पेलिंग्स होगी साथ में साउंड करती है तो इनको बीच में से ब्रेक नहीं करेंगे। जो बड़ी स्पेलिंग्स को मैंने ब्रेक करना, उनको तोड़ के पढ़ना किस तरीके से हम उनको पढ़ेंगे, तो वहाँ पर एस और टी को ये जो कॉम्बिनेशन रहेगा, जो मीन साथ में देगा, उसको हम ब्रेक नहीं करेंगे। एस के को स्क करके प्रोनाउंस करते हैं, जैसे डेस्क हो गया। फिर टी सी एच को हम च पढ़ते हैं, टी सी एच को जैसे कैच पढ़ा, तो यहाँ पर देखा जाए तो सी एच का साउंड च रहता है, टी साइलेंट है, कैच। फिर D G E, D G E का साउंड ज रहता है, तो ये वाला जो है ज साउंड वाले कुछ रूल्स है, टिप्स है, ट्रिक्स है। ये वाला जो लेसन है, ये वाली क्लास भी आपने उसमें भी देखा होगा डी जी ई वाली स्पेलिंग और किस तरीके से नियम अप्लाई करते हैं, तो स्मज हो गया। फिर ये सिमिलर साउंड वाली O U N D, O U N D का कॉम्बिनेशन साउंड, पाउंड, राउंड, तो बहुत सारी ऐसी स्पेलिंग्स जहाँ पर भी ओ यू एन डी नज़र आ जाए प्रोनाउंस कर देंगे आउंड, और जहाँ पर भी आउंड करके उच्चारण हो रहा है स्पेलिंग में O U N D last में ऐड कर देंगे।
तो ये तो था कॉन्सोनेंट का, कहें तो जो बेसिक बेसिक टीम थी कॉन्सोनेंट्स की वो। और भी इसके आगे मैंने ब्लैंड और डायग्राफ्स जो थे उनके उच्चारण भी बताए थे। एल अगर साथ में आ रहा है किसी कॉन्सोनेंट लेटर के, एस आ रहा है तो वो भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट देखें श, जो ये एस एच रहता है ना, इसका उच्चारण श श श श और यहाँ पर ज करके हो रहा है, तो ये उसके उच्चारण है श के। अब कैसे एस एच रहेगा तो हम श पढ़ेंगे, जैसे कि शी. अब टी आई है तो इसका उच्चारण भी श रहेगा, नेशन में है तो टी आई को भी हम श पढ़ते हैं। स्पेशल, तो यहाँ पर सी आई, इसको भी शल, स्पेशियल नहीं पढ़ेंगे, स्पेशल, श उच्चारण रहेगा सी आई का, स्पेशल। फिर मेंशन, मेंशन, तो यहाँ पर श, एस आई रहेगा ना, उसका उच्चारण भी श रहेगा। डिवीज़न, अब यहाँ पर डिवीज़न, ज, ज पढ़ेंगे, डिवीज़न, ज, डिवीज़न, डिवीज़न, तो यहाँ पर एस आई का ज उच्चारण और एस आई का श भी है और ज भी है, दोनों उच्चारण है। तो इस तरीके से यहाँ पर देखा कि श, ये जो श साउंड है, एस एच जो है, ये साउंड श, श साउंड है, तो एस एच का साउंड भी श, टी आई का साउंड भी श, सी आई का साउंड भी श, एस आई का साउंड भी श, और एस आई का दूसरा साउंड होता है ज करके। तो इसका भी रूल है, तो वो रूल्स वाली क्लास में आप देख सकते हैं, जो एस आई ओ एन को शन कब पढ़ते हैं, जन कब पढ़ते हैं, ये वाला रूल। चलिए यहाँ पर देखा आपने जो है श साउंड को। अब आगे हम देख लेंगे वाउल टीम, जो बेसिक वाउल टीम है उनका उच्चारण इन स्पेलिंग्स के थ्रू ही मैं साथ ही में उच्चारण बता दूंगी। एग्जाम्पल है, जब पढ़ेंगे तो सामने आ जाएगा उच्चारण, फिर लास्ट में ये ओ यू जी एच को कितने प्रकार से हम प्रोनाउंस करते हैं, क्या-क्या साउंड है इसके। पहले हम देख लेते हैं वाउल टीम को। यहाँ पर देखिए सेल, ए, ए आई का उच्चारण ए है, ए आई का उच्चारण ए है, सेल। तो दो कॉन्सोनेंट के बीच में ए आई रहेगा ए करके, और शॉर्ट स्पेलिंग्स में यानी कि सिंगल सिलेबल वाली स्पेलिंग में, जैसे कि ये सेल है इसको हम ब्रेक नहीं कर सकते, ए और आई को हम बीच में से ब्रेक नहीं कर सकते, तो सिंगल सिलेबल है। तो मैंने स्पेलिंग्स को ब्रेक करना किस तरीके से किया जाएगा, क्या रूल्स है, क्या टिप्स और ट्रिक्स है, कंप्लीट मैंने प्रीवियस सेशन में आपको बताया है। फिर यहाँ पर वे है यानी ए आई है, ए आई का कॉम्बिनेशन ए, तो इसको भी हम बीच में से ब्रेक नहीं करेंगे जब भी पढ़ेंगे, तो ये शॉर्ट सिलेबल वाली स्पेलिंग्स है। फिर यहाँ पर देखेंगे एट है, क्या है एट, यहाँ पर ई आई जी एच है, ए यानी ई आई जी एच को ए पढ़ेंगे, टी तो लास्ट में ऐड हो गया, एट है। फिर है ए यू, ए यू को ऑटो, ऑ पढ़ रहे हैं, ए यू का उच्चारण जैसे ऑटो में ऑ करके हो रहा है, और ए डब्ल्यू को भी ऑ पढ़ेंगे, स्ट्रॉ में हो रहा है, क्या है स्ट्रॉ में। तो ऐसी स्पेलिंग्स हो गई जैसे ये शॉर्ट सिंगल सिलेबल वाली है। एस टी आर को भी हम ब्रेक नहीं कर सकते क्योंकि इसका उच्चारण स्ट्र करके है, और ए डब्ल्यू को भी हम यहाँ पर ब्रेक नहीं कर सकते।
अ करके इसका उच्चारण है। फिर सीड यानी E long E double E का सीड, डबल ई का उच्चारण लॉन्ग ई। फिर देखिए ई ए का उच्चारण ब्रेड यानी ए करके उच्चारण है ब्रेड। अब हिंदी में कहें तो ए करके, हिंदी में हम सिर्फ समझने के लिए हिंदी में लिखते हैं कि ए है इसका उच्चारण, अ है, लेकिन साउंड जो है हमको English में ही पता चलते हैं कि ए लिख रहे हैं तो वहाँ पर ए साउंड इस तरीके से लिखा जाता है। ये ब्रेड हो गया, ये लीफ है यानी ई, अब यहाँ पर ई साउंड है ये वाला साउंड। और हिंदी में अगर बात करें सिर्फ समझने के लिए, ऐसा कोई रूल नहीं कि हिंदी में इनको लिखा जाता है, नहीं, ईजी तरीके से समझ में आए इसलिए तो ये ई साउंड है लीफ। यानी ई ए का चार या पाँच साउंड है वो भी मैंने कंप्लीट बताया है। तो यहाँ पर जो है बेसिक दो साउंड, एक तो ब्रेड ए करके, एक लीफ ई करके, ये दो साउंड। फिर है वेल, वेल ए, ई आई का उच्चारण ए करके हो रहा है। नेक्स्ट है इसको ईदर, ई आई का है कॉम्बिनेशन, ये ई आई साथ में ईदर और इसको आइदर भी प्रोनाउंस किया जाता है, तो ई आई का उच्चारण भी ई है। फिर देखें तो ई वाई यानी ए दे, जैसे ई वाई दे में है ए करके उच्चारण है ये वाला ए। फिर ये की है, यहाँ पर भी ई वाई है की है, लेकिन यहाँ पर उच्चारण ये वाला है ई करके। तो देखा यहाँ पर कि ई ए का साउंड ए भी है और ई वाई, ई वाई का साउंड ए भी है और ई वाई का साउंड ई भी है, यानी दो साउंड है ए और ई, किसका, ई वाई का। फिर आगे है ई करके, आई ई का साउंड ई है, जैसे प्रीस्ट में है आई ई का साउंड ई है ये वाला साउंड, लेकिन आई ई का साउंड जो है आई भी है, जैसे पाई में है आई। फिर आई जी एच का साउंड भी क्या है, आई करके है, जैसे हाई में है, अब हाई है और भी स्पेलिंग आपको मिल जाएगी, हाइट है। ओ ए का साउंड ओ करके, जैसे गोट में है गोट, ओ ए है यहाँ पर, ओ ई का साउंड भी ओ, टो, तो ओ ए का साउंड भी ओ है और ओ ई का साउंड भी ओ है। तो यहाँ पर कुछ टिप्स और ट्रिक्स के साथ इनकी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ती है। कुछ स्पेलिंग्स की जो लिस्ट मैंने बताई उसके थ्रू आप स्पेलिंग की लिस्ट के थ्रू प्रैक्टिस कर सकते हैं, कुछ रूल्स बताएं उनके थ्रू आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो सारे कॉम्बिनेशन को मिलाकर आप प्रैक्टिस करेंगे तो ही आपको जो साउंड है वो क्लियर इजीली हो पाएंगे। तो यहाँ पर जैसे गोट हो गया, टो हो गया, ओ ए को भी ओ पढ़ा, ओ ई को भी ओ पढ़ा। पूल यानी लॉन्ग साउंड ऊ का डबल ओ, तो ऊ करके लॉन्ग पूल। अब डोर, डबल ओ का साउंड ओ भी हो रहा है, ओ करके। फिर देखिए माउस, ओ यू का साउंड आओ, माउस। तो यहाँ पर पूल, डोर और टुक ले ले, यानी शॉर्ट साउंड भी है डबल ओ का, शॉर्ट साउंड टुक में है जैसे, बुक में है जैसे।
तो चलिए ये हो गया माउस, आओ करके ओ यू का साउंड, रूट ऊ करके साउंड, ओ यू का आओ भी है और ऊ भी है साउंड। फिर फोर यानी ओ यू, जैसे डोर था वैसे ही फोर ओ साउंड, डोर में है, फोर में है, तो डबल ओ को भी ओ पढ़ा, ओ यू को भी ओ पढ़ा। फिर देखिए कंट्री में ओ यू को अ करके प्रोनाउंस यानी अ साउंड निकल रहा है, कंट्री। फिर देखिए यहाँ पर है प्लाव, आओ करके ओ डब्ल्यू का प्लाव। फिर ये क्रो है यानी ओ, ओ डब्ल्यू को आओ भी पढ़ा, ओ डब्ल्यू को ओ भी पढ़ा। फिर यहाँ पर है ड्रू यानी ऊ करके साउंड है, ड्रू। और यहाँ पर स्क्यू, यू, यू करके साउंड है, ये वाला साउंड ले लें, लास्ट में यू करके भी बोल रहे हैं, क्यू यू करके साउंड आ रहा है। ये ड्रू, ई डब्ल्यू का ऊ और ई डब्ल्यू का यू साउंड यानी you sound भी है। तो इस तरीके से ये कंप्लीट मैंने साउंड सिंगल तरीके से, मतलब ई डब्ल्यू के जो जो उच्चारण है वो मैंने बताए हैं स्पेलिंग्स के साथ, यानी डबल ओ यानी बड़े ऊ के रूप में, ये जो डबल ओ है ये इसका साउंड है ऊ के रूप में जो उच्चारण है वो वाली कंप्लीट स्पेलिंग्स मैंने बताई है। नेक्स्ट देखिए ऑय करके सॉइल में ओ आई का उच्चारण ऑय करके हो रहा है तो आप ऑय पढ़ें। बॉय यानी ओ आई का उच्चारण भी ऑय करके, बॉय ऑय करके, तो ओ वाई का कॉम्बिनेशन ऑय पढ़ा जाएगा, ओ आई का कॉम्बिनेशन ऑय पढ़ा जाएगा। अब यहाँ पर यू आई है फ्रूट यानी ऊ करके उच्चारण है यू आई का, ऊ करके उच्चारण है यू आई का। तो ये कंप्लीट बेसिक मैंने जो है वाउल टीम की प्रोनाउंसिएशन बताई है, उच्चारण बताया है। आप करना क्या है, या तो रूल्स, कुछ बेसिक रूल्स है जो जहाँ पर रूल अप्लाई होते हैं, कुछ बेसिक जहाँ पर टिप्स और ट्रिक्स लगती है उसके थ्रू कर लेंगे, बाकी आपको इसकी लिस्ट तैयार करके इनकी प्रैक्टिस कर लेनी है। नेक्स्ट देखिए, और जो लिस्ट है वो भी कंप्लीट मैंने प्रैक्टिस के साथ बताई है, आप उनके साथ वो जो लिस्ट बताई है मैंने उसके थ्रू भी आप जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं। फिर देखिए ओ यू जी एच और ए यू जी एच, इसका उच्चारण जो है एक ही नहीं रहता, इसका उच्चारण भी आपको कंफ्यूज करता है। तो कंप्लीट यहाँ पर स्पेलिंग्स बता दी है, इनको पढ़ लें। और कुछ रेयर स्पेलिंग है, काफ़ी कम स्पेलिंग्स है, इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर देखें O U G H, O U G H को हम ओ करके पढ़ेंगे, जैसे कि थॉट में पढ़ा ओ, जैसे कि बॉट और फॉट, इन तीनों स्पेलिंग में ओ यू जी एच का उच्चारण ओ करके है। तो कहीं कहीं पर आप देखेंगे, एक चीज़ नोट रख लें पहले ही कि यहाँ कुछ वर्ड्स होंगे जहाँ पर जी एच साइलेंट रहेगा और कुछ स्पेलिंग्स रहेगी जी एच के कॉम्बिनेशन को फ करके पढ़ेंगे। तो ये भी साथ में मैं बता दूंगी कि साइलेंट कब है। अब यहाँ पर देखिए थॉट है, थॉट में जी एच साइलेंट है, यहाँ पर जो है जी एच साइलेंट है। ये डॉ है, क्या है डॉ, यहाँ पर भी जी एच साइलेंट है। यहाँ पर दो है, जी एच साइलेंट है, ऑल दो है। फिर यहाँ पर देखेंगे कॉफ, कॉफ, यहाँ पर जी एच को क्या पढ़ रहे हैं, फ पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, फ। तो ख्याल रखना है ऐसे भी।
फिर देखें थ्रू, अब इसको जो है थ्रो बिल्कुल ना पढ़ें, क्या थ्रो नहीं पढ़ेंगे, थ्रू पढ़ेंगे। यहाँ पर क्या है, ओ यू जी एच को ऊ करके पढ़ा जा रहा है, ये वाला उच्चारण है। तो यहाँ पर समझ में आ रहा है कि कहीं पर ओ यू जी एच को हम अ करके पढ़ रहे हैं, कहीं पर ओ यू जी एच को हम ओ करके पढ़ रहे हैं, कहीं पर ऑफ करके, कहीं पर ऊ करके। तो यहाँ पर थ्रू है, ओ यू जी एच का उच्चारण थ्रू। यहाँ पर भी जी एच जो है साइलेंट है। अब यहाँ पर देखेंगे तो ओ यू जी एच को अफ करके पढ़ रहे हैं और जी एच का उच्चारण यहाँ पर फ है। तो जैसे रफ, ये टफ, रफ, इनफ, तो इस तरीके से अफ उच्चारण ओ यू जी एच का। अब आगे यहाँ पर देखेंगे तो ओ यू जी एच का आउ करके उच्चारण है, ड्राउट, प्लाउ, बाउ, आउट करके आउट। तो यहाँ पर जी एच क्या है, साइलेंट है। यहाँ पर क्या है, साइलेंट है। अब यहाँ पर देखिए लाफ ऐसे स्पेलिंग है जिसमें ए यू जी एच को लाफ, आफ करके पढ़ रहे हैं, लाफ क्या है, आफ। तो इस तरीके से कंप्लीट ए यू जी एच है, लाफ में ए यू जी एच है, ओ यू जी एच नहीं है, ये ध्यान रखना है क्योंकि यहाँ पर मैंने मेंशन किया था ए यू जी एच की भी एक स्पेलिंग आएगी। तो ओ यू जी एच को जो है कब हम अ पढ़ते हैं, कौन सी स्पेलिंग्स में पढ़ते हैं, कंप्लीट यहाँ पर मैंने बताया है। ओ यू जी एच को हम कब अ पढ़ते हैं, कब ऑफ पढ़ते हैं, कहाँ पर जी एच साइलेंट रह रहा है इन्हीं स्पेलिंग्स में। और कहीं पर आप देख रहे हैं जैसे टफ हो गया, कॉफ हो गया, यहाँ पर फ का अगर साउंड आ रहा है तो वहाँ पर जी एच लिख रहे हैं। तो इस तरीके से कंप्लीट उच्चारण मैंने जो एक बेसिक सी टेबल है उसके थ्रू मैंने आपको बता दिया कि ए टू जेड जो साउंड्स है उनका उच्चारण क्या रहेगा, कि जब भी आपके सामने आए तो साउंड तो आपको क्लियर रहे जब भी उनकी प्रैक्टिस करें। वाउल्स के, वाउल की जो टीम है उनका, कॉन्सोनेंट का जो है वो बताया है, और जो मैंने ब्लैंड लेटर्स है, ब्लैंडिंग लेटर्स जो रहते हैं एक दूसरे कॉन्सोनेंट के साथ एक कॉन्सोनेंट ब्लैंड होकर जो साउंड करता है वो बताया। डायग्राफ्स जैसे वो कंप्लीट टेबल मैंने आपको बताई, तो उसकी भी प्रैक्टिस कर ले तो सारे साउंड आपको क्लियर हो जाएंगे। तो आज की English की प्रोनाउंसिएशन की क्लास में, उच्चारण की क्लास में बस इतना ही। मिलते हैं अगली क्लास में।